Haryana में अभी ही लोकसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और जिस तरीके का इस बार Haryana के लोकसभा चुनाव का नतीजे रहे हैं वो बहुत ही हैरानीजनक थे। हालांकि कांग्रेस अपने पीठ थपथपा रही है लगातार इस चीज़ को लेकर कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और उन्होंने नारा तक जारी कर दिया है। अगर बात की जाए JJP की तो एक भी सीट नहीं आ सकी, कारण क्या रहे हैं? हमारे साथ बात करने के लिए इस समय Digvijay Chautala मौजूद है। सर, आपसे जानना चाहेंगे, चुनाव नतीजे लोगों के सामने हैं, चुनाव नतीजों में आपने भी 10 की 10 सीटों पे इस बार चुनाव लड़े थे, क्या कारण मानते हैं इस बार कोई भी सीट ना आने का? आपने मंथन किया होगा लगातार, इस मंथन में कोई चीज़ या समीक्षा में कोई चीज़ निकली है?
देखिए, अभी मंथन और ये तमाम चीज़ें तो चलती रहती हैं। ब्रॉडर पिक्चर यही है देश में कि दो ही पक्ष थे। एक पक्ष ये था जो अपनी एग्रेसिव राइट विंग पॉलिटिक्स की ओर लड़ाई लड़ रहा था, हिंदुत्व की बात कर रहा था और इस तरह की बातें कर रहा था, कभी पाकिस्तान के नाम पर डरा रहा था, कभी कुछ और बातें कर रहा था। दूसरा पक्ष ये था जो ये कह रहा था बार बार किसान आंदोलन के नाम पर, या जो हमारी बहनों के साथ हुआ, जो स्पोर्ट्स वाली थी या और बातें थी। और बड़ा मुद्दा जो नेताओं को, केजरीवाल जी को, तमाम लोगों को जेल में डालने का, कि यानी पैरोकार ही नहीं बचेगा तो फिर लड़ाई कौन लड़ेगा। तो देश सामान्य तौर पर दो हिस्सों में बट गया, एक एनडीए और एक इंडिया, तीसरे की कोई जगह नहीं बची। जो हमें वोट आया वो हमारे काडर का वोट तो हमें आ गया, जनता का वोट एग्रेसिवली दो लोगों के बीच में, बहुत जोश और जनून से दो लोगों के बीच में बटा। बीजेपी का फिर भी साइलेंट था, मगर जो उसके विरोध का वोट था वो ये नहीं देख रहा था कि किसको वोट दे रहे हैं, कौन जीत रहा है, कौन आगे है, कौन पीछे है। सिर्फ और सिर्फ मोदी या मोदी को हराने के लिए वोट था देश में। लोग ये आम सामान्य तौर पर चर्चा कर रहे हैं, मैं तो लोगों की बात बता रहा हूं। और फिर कुछ ना कुछ कमियां खामियां रही हैं, उनको हमें दुरुस्त करना है और हम समय रहते
किस तरीके की खामियां सर, कुछ तो चीज आ, आ, जब आप मंथन करा होगा, क्योंकि आप लोगों के बीच में जा रहे हैं तो कुछ तो चीज।
मैं ये मानता हूं कि नए लोग जो सत्ता में आने के बाद चमक धमक में शामिल हुए, उनको ज्यादा हिस्सा मिल गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
जिनका पार्टी के लिए कोई इतिहास नहीं था वो लोग आगे आ गए, मंत्री बनाए गए, चेयरमैन बनाए गए।
हम्म। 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 हम्म।
और जो लोग पुराने सदियों से लगे हुए हैं, सम, मतलब जो दशकों से लगे हुए हैं, उनको कहीं ना कहीं, क्योंकि हिस्सा कम था, बीस परसेंट के तो थे हम हिस्सेदार, और वो कहीं ना कहीं जब पीछे हो गए तो काडर मायूस हो गया, और ना तो वो हमारे हो पाए और हमारा अपना जो था वो कहीं ना कहीं मायूस हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो है ही, मतलब इसमें कोई छुपाने की बात नहीं है, मगर इसको दुरुस्त करने के लिए ही अब हमें काम करना है।
हम्म। हम्म।
जनता अगर किसी भी बात से, वैसे तो मैं मानता नहीं कोई कोई ऐसा कारण है, मगर अगर कोई भी कारण है जिससे हमारे से नाराज है, अपना ही अपने से नाराज होता है। और कई बार जब मौका आता है तो वो एक मौके घर में जैसे माँ बाप भी है बच्चे को वो कर देते हैं। तो मैं मानता हूं कि ये एक हमारे लिए आईना है।
जनता से क्षमा याचना मांगेंगे और हमें जरूर आशीर्वाद प्राप्त होगा, भविष्य में मजबूती से चुनाव।
सर, विधानसभा चुनाव है Haryana में, महज कुछ ही दिन रह चुके हैं, समाज ज़्यादा नहीं है, किस तरीके की तैयारी आप लोगों की तरफ से की जा रही है? साढ़े नौ साल आप भी सर, आप भी सत्ता में रहे हैं, हाँ, लोगों के बीच में जाएंगे।
विधानसभा
हालांकि अभी भी आप जब लोगों के बीच में गए थे लोकसभा चुनाव को लेके, तो कई चीज़ों को लेके, कई चीज़ों को लेके सवाल खड़े हुए थे, तो पार्टी की तरफ से क्या चीज़ लोगों के सामने रखी जाएगी आप लोग, क्योंकि आप तो सरकार के बीच में रहे थे, अब नहीं है सरकार के साथ, अब लोगों के बीच में भी जाना है, अपनी वोट भी दोबारा से स्ट्रांग करनी है, तो वो क्या चीज़ें आप करेंगे?
मौजूदा सरकार की कमियों खामियों को उठाना तो हमारा फर्ज है, उठाएंगे, दायित्व है, उसको निभाएंगे। अब हमारा विजन क्या है? हमारा विजन था महिला को 50% हिस्सेदारी देना, हमने दिया। युवा को रोजगार का हिस्सेदारी देना, हमने दिया। बुजुर्गों की पेंशन को बढ़ाना, हमने कुछ हद तक बढ़ाई। इस तरीके से जो जो बातें हमने कही थी 70% हमने अकम्प्लिश की। अब हमारा नया मिशन और विजन क्या होगा, ये जल्द पार्टी लोगों के सामने रखेगी। पहले भी दुष्यंत की उस भविष्य की सोच पर लोगों ने मोहर लगाई थी कि ये एक अच्छा नेता है, जाति पाति धर्म मजहब से ऊपर उठ करके सोचता है, और आगे भी मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार भी जनता मोहर लगाएगी।
कांग्रेस कह रही है कि चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में सिर्फ दो पार्टी के बीच में ही इस बार चुनाव है, सिर्फ कांग्रेस और भाजपा के बीच में, और बाकी जो पार्टी है क्षेत्रीय पार्टी वो सिर्फ नोटा के लिए है।
नहीं, ये ये गलतफहमी कांग्रेस की अब दूर तो अभी जल्दी से नहीं होगी, चुनाव में ही दूर होगी और ये अहंकार भी दूर हो जाएगा। ये वो लोग चौधरी हुड्डा साहब जैसे लोग बात कर रहे हैं इस तरह की, जिनको ये नहीं पता कि ये जो मत मिला है, जिसकी आपको और आपके कार्यकर्ताओं को भी उम्मीद नहीं थी, ये मोदी जी के खिलाफ मिला है। ये Haryana का चुनाव नहीं था, यह देश का चुनाव था। जब Haryana का चुनाव आएगा तो Haryana के मुद्दे हावी होंगे। रीजन Haryana के अंदर भी अलग अलग हिस्से हैं जो Haryana को डिवाइड करते हैं, जो एक देशवाली बेल्ट है, बागड़ी बेल्ट है, बांगर बेल्ट है, उधर की मेवाती बेल्ट है, हर जगह के अलग मुद्दे हैं और उन मुद्दों पर लोगों का दिल जीतने वाला ही आगे बढ़ेगा।
सर, लोकसभा आपसे आखिरी सवाल है चुनाव में, हालांकि आम आदमी पार्टी भी अब इस बार चुनाव में है, लगातार वो भी अलग अलग मुद्दे उठा रहे हैं। आने वाले समय में कोई ऐसा है कि JJP किसी पार्टी के साथ अलायंस कर सकती है विधानसभा चुनाव में, कोई पॉसिबिलिटी?
इसमें इसमें तो सदैव संभावनाएं बनी रहती हैं और आगे भी बनी रहेंगी।
Thank you so much sir, thank you. तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए Digvijay Chautala, जिन्होंने जानकारी दी कि विधानसभा चुनाव को लेकर भी तैयारी कर ली है और अगर गठबंधन की बात है तो संभावनाएं बनी जरूर रहती हैं, लेकिन वो समय के साथ तय होता है। कैमरामैन अलजिंदर के साथ chandigarh से TV9 के लिए अमनप्रीत कौर।